तो एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel AMU class में। तो शुरू से अंत तक बने रहिएगा। अगर प्रश्नों को अच्छे से सीखना है, जानना है और फेस करना है तो तो थंबनेल देखकर ही आपने जान लिया होगा कि आज हमारा टॉपिक क्या है। तो सिंधु सभ्यता के टॉप तीस बेहतरीन प्रश्न हमने लिए हैं और उम्मीद है कि इस प्रश्न पे आप बहुत सारे प्यार मोहब्बत देंगे लाइक शेयर के साथ, और बने रहिएगा वीडियो में शुरू से अंत तक। तो पहले प्रश्न की शुरुआत कर देते हैं। पहला प्रश्न कह रहा है, सिंधु घाटी सभ्यता का जो संबंध है वो कौन से काल से है? ऐतिहासिक काल से, प्रागैतिहासिक काल से, आध ऐतिहासिक काल से या उत्तर ऐतिहासिक काल से? पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे, सिंधु घाटी सभ्यता का संबंध इनमें से कौन से काल से है? तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के उत्तर की, पहले प्रश्न की, और इसका सही जवाब मित्रों हो जाएगा सी, आदि ऐतिहासिक काल। दूसरा प्रश्न कह रहा है आपका, हड़प्पा सभ्यता का कुल क्षेत्रफल कितना है? हड़प्पा सभ्यता का टोटल क्षेत्रफल जो है, टोटल वो कितना है? ठीक है, 18 लाख वर्ग किलोमीटर, 19 लाख वर्ग किलोमीटर, 10 लाख वर्ग किलोमीटर, 13 लाख वर्ग किलोमीटर। दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पे, प्रश्न क्या कहना है कि हड़प्पा सभ्यता का कुल क्षेत्रफल इनमें से कितने लाख वर्ग किलोमीटर के दायरे में है? ठीक है, तो यह हमारा दूसरा प्रश्न है मित्रों, और हमारे दूसरे प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो आपका हो जाएगा डी, तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। चलिए तीसरे प्रश्न पे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तीन देखिए क्या कह रहा है हमारा प्रश्न। क्या कहना है कि सिंधु घाटी के लोग जो थे वो विश्वास करते थे, जो सिंधुवासी पब्लिक थी, जो लोग थे, वो आत्मा और ब्रह्म में विश्वास रखते थे, मातृशक्ति में विश्वास रखते थे, यज्ञ प्रणाली में या कर्मकांड में। जैसे कि इस जमाने में भी लोग अलग-अलग चीज़ों का विश्वास रखते हैं। जैसे किसी का मानना यह है कि जब तक मैं जो है किसी मज़ार वगैरह या पूजा स्थल में जाके ये नहीं करूँगा साल भर में एक बार या छः महीने पे, तो हमारे परिवार में जो है प्रॉब्लम आती रहती है। तो ये उनका मानना होता है। तो इसी तरह से अलग-अलग लोगों का मानना होता है। ठीक सिंधुवासी लोगों का भी इसी तरह से कुछ मानना था अपना। तो मित्रों वो जिस पर विश्वास रखते थे वो था मातृशक्ति में। ठीक है, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न संख्या चार कह रहा है, सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता को समतुल्य चित्रांकन मिलता है? किस देवता के समतुल्य चित्रांकन किस देवता का सिंधु सभ्यता की मुद्रा में आपको देखने को मिलता है? इंद्र का, ब्रह्मा का, शिव का या विष्णु का? ठीक है, तीसरे प्रश्न पे है। टोटल तीस प्रश्न आपके अपने चैनल पे डेली रात आठ बजे दिए जाते हैं। आठ बजे उन हमारे सब्सक्राइबर साथियों को बता दिया जाता है, आठ बजे ये क्लास चलती है। जो नए हमारे जुड़े हैं उनका स्वागत भी है हमारे पुराने साथियों के साथ। और वीडियो में प्लेलिस्ट में पीछे जाके आप वीडियो बाकी देख सकते हैं जुड़े हैं तो। तो चौथे प्रश्न का जो सही जवाब है वो हो जाएगा शिव। आगे बढ़ते हैं, पांचवा प्रश्न देखिए। प्रश्न संख्या पांच कह रहा है मित्रों, सिंधु घाटी सभ्यता में तराजू कहां से पाया गया? तराजू जो तौलने वाला तराजू होता है, आज भी इस्तेमाल किया जाता है, वो तराजू का जो साक्ष्य है वो कहां से पाया गया सिंधु घाटी की सभ्यता में? ठीक है, लोथल से, हड़प्पा से, मोहनजोदाड़ो से या लरकाना से? पांचवा प्रश्न हमारे स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, टॉप थ्री सिंधु सभ्यता स्पेशल क्लास, जिसके पांचवें प्रश्न पे हैं और उसका सही जवाब है मित्रों लोथल। कहां से? लोथल से। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छह है आपके स्क्रीन पे। प्रश्न संख्या छह का कहना है साथियों, हड़प्पा के लोग निम्नलिखित में से किसकी पूजा नहीं करते थे? ध्यान से देखिएगा, नहीं करते थे किसकी पूजा। यहां पूजा से आशय किससे है? भगवान से है। किससे है? भगवान की बात की जा रही है यहाँ पे। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा कि हड़प्पा के लोग निम्नलिखित में से किसकी पूजा नहीं करते थे? शिव की, विष्णु की, कबूतर की, स्वास्तिक की। ठीक है, यहाँ किससे आशा है? भगवान से आशा है कि भगवान की बात की जा रही है कि नहीं करते थे, नहीं कह रहा है। छठा प्रश्न हमारा और इसका सही जवाब है मित्रों विष्णु भगवान की वो लोग पूजा नहीं करते थे। कबूतर कोई भगवान नहीं है, लेकिन कबूतर उसमें जो है विष्णु भगवान को ही माना जाएगा इसमें ऑप्शन के अनुसार। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन का कह रहा है सात नंबर, हड़प्पा सभ्यता की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? हड़प्पा सभ्यता जो है उसकी जानकारी यानी उसके नॉलेज का जो प्रमुख स्रोत रहा वो क्या रहा? पुरातात्विक खुदाई, शिलालेख वहां के, पक्की मिट्टी की मोहरों का अंकित लेख या उपरोक्त सभी। ठीक है, ध्यान से देखिए प्रश्न को, फिर उत्तर दीजिएगा। प्रश्न पूछा गया है, बहुत ही मजे हुए प्रश्न है अपने आप में। लाइक शेयर के साथ वीडियो को जरूर आगे बढ़ाइएगा ताकि बाकी टीम भी इसमें जुड़े नए सब्सक्राइबर के रूप में। तो हड़प्पा सभ्यता की जानकारी का जो प्रमुख स्रोत है वो क्या है? तो मित्रों जानकारी का जो प्रमुख स्रोत रहा वो क्या रहा? पूरा तात्विक खुदाई। खुदाई के बाद ही तो शिलालेख या पक्की हुई मिट्टी की मोहरें ये सब चीजें मिली होंगी। ठीक है, तो चलिए राइट आंसर उसका हो जाएगा आपका ए। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या आठ पे।
आठवां प्रश्न कह रहा है, हड़प्पा के निवासी किस खेल में रुचि रखते थे? किस, ठीक है, किस खेल में रुचि थी हड़प्पा के लोगों की, हड़प्पा के निवासियों की? कबड्डी खेला करते थे या गिल्ली डंडा, बैलों की दौड़ करते थे या शतरंज? ठीक है, तो इसमें से खेल के रूप में, अपने मनोरंजन के रूप में कौन से खेल का रुचि वो लोग रखे थे? तो मित्रों उन्होंने जो है क्या खेला था? शतरंज खेलते थे वो, शतरंज। सोचिए उस समय के लोग कितने बेहतरीन चीज खेलते थे, दिमाग का खेल खेलते थे, शतरंज का खेल। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नौ पे चलते हैं। नौ नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन का कह रहा है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई? खोज हुई हड़प्पा सभ्यता की, वर्ष कौन सा था? 1931, 1945, 1901 या 1921? ठीक है, तो चलिए फटाफट अपने कमेंट्स के उत्तर देते रहिए। सुपर तीस प्रश्न डेली की तरह आज भी आपके स्क्रीन पे हैं और उसके नौवें प्रश्न पे आप मौजूद हैं, जिसका सही जवाब है मित्रों डी 1921। अगला प्रश्न, पहली बार कपास उपजाने का श्रेय, पहली बार, ध्यान रखिएगा, पहली बार बात हो रही है, पहली बार कपास की खेती जो होती है, कपास का, उसको उपजाने यानी उपजाने का श्रेय किस सभ्यता को जाता है? सिंधु को, मेसोपोटामिया को, मिस्र को या फारस, फारसी को? ठीक है, कपास की खेती आज भी होती है, लेकिन यहाँ हमारा प्रश्न है पहली बार जो श्रेय दिया गया, जो प्रेफरेंस दिया गया, जो मार्क किया गया कि पहली बार किसने जो है, किस सभ्यता ने इसको जो है उपजाया था, तो मित्रों पहली बार जो है सिंधुवासियों ने जो है किया था। ठीक है, ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, ग्यारहवां प्रश्न कह रहा है, सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक है। ध्यान दीजिए क्या कह रहा है, आर्यों से पूर्व यानी आर्यों के से पहले जो आर्य थे, आर्य समाज, यानी सिंधु घाटी घाटी सभ्यता को आर्यों से पहले रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक या महत्वपूर्ण कारण क्या है? लिपि नगर कारक है उसका, आर्यों से पूर्व रखे जाने का, नगर नियोजन, तांबा या मृदभांड। ध्यान से समझिएगा, प्रश्न को ध्यान से देखिए और फिर अपने उत्तर को ड्रॉप करिए अपने कमेंट्स बॉक्स में, अपने लाइक शेयर के साथ देखिए टोटल कितना सही करते हैं आप। आर्यों से पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक जो है सिंधु घाटी सभ्यता का, वो क्या रहा? तो मित्रों वो रहा वहां का मृदभांड। क्या रहा? मृदभांड।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है, प्रश्न संख्या बारहवें पे हैं आप। सिंधु घाटी के निवासियों की सभ्यता को जानने का मूल स्रोत क्या है? वहां के निवासियों की जो सभ्यता है उसको जानने का जो मूल स्रोत था वो क्या था? वहां की मुहरें, वहां के मंदिर, वहां की लिपि, वहां के बर्तन, जेवर, हथियार या औजार। ठीक है, फिर से एक बार ध्यान से प्रश्न को देख लीजिए, फिर उत्तर दीजिएगा। सिंधुवासी जो निवासी थे उनकी जो सभ्यता थी उसको जानने का मूल स्रोत क्या रहा? जैसे मान लीजिए इस जमाने में हम लोग की जो सभ्यता है उसको जानने का कोई मूल स्रोत जरूर हो, होता है, होगा या है कह लीजिए। ठीक है, उसी तरह से इसके पहले जो रहे आदि मानव, उनको भी उनके जानने का मूल स्रोत जो है कैसे पता चलेगा कि उनकी सभ्यता क्या रही। ठीक उसी तरह से यहाँ भी कह रहा है। तो मित्रों इसका सही जवाब हो जाएगा डी, वहाँ के बर्तन, वहाँ के जेवर, वहाँ के हथियार और वहाँ के जो औजार थे उससे उनकी सभ्यता का, यानी सभ्यता में उनके इन सब चीज़ों का इस्तेमाल किया। ये लिपि वगैरह मोहरे तो खुदाई में मिली, लेकिन उनकी सभ्यता में जो चीज़ें उन्होंने इस्तेमाल किया वो नीचे डी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तेरहवें प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या तेरह देख लीजिए। प्रश्न संख्या तेरह मित्रों, हड़प्पा सभ्यता का नगर था। जो नगर था हड़प्पा सभ्यता का वो दो स्तरीय था, तीन स्तरीय था, एक स्तरीय था, या इनमें से सभी स्तर में था, लगभग लगभग एक दो तीन तीनों था, या इनमें से कोई एक था। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता का जो नगर था वो कितने स्तरीय था? तो मित्रों वो था आपका दो स्तरीय। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न कह रहा है आपके स्क्रीन का, प्रश्न संख्या चौदह, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? किस युग की मानी गई थी हड़प्पा सभ्यता? यानी हड़प्पा सभ्यता किस युग की, यानी किस युग को हड़प्पा सभ्यता का दर्जा दिया गया था? कांस्य युग थी हड़प्पा सभ्यता, नौ पाषाण युग थी, पूरा पाषाण युग थी, या लौह युग थी? थोड़ा सा ध्यान और आपका प्रश्न तीस में काफी बेस्ट होगा, लेकिन थोड़ा सा बस ध्यान देना पड़ेगा। हड़प्पा सभ्यता किस युग थी? तो मित्रों आपको पता ही होगा हड़प्पा सभ्यता जो है वो कांस्य युग की रही है। कांस्य के चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादातर वही चीज़ें मिली हैं। लोहे का तो वहाँ जिक्र ही नहीं हुआ। नौ पाषाण काल और पूरा पाषाण काल कभी और के दायरे में आता है। ठीक है, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और प्रश्न संख्या ये पंद्रह है। कह रहा है हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्वविद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया था, पहला पुरातत्वविद थे हड़प्पा के उत्खनन कराने वाले पहले पुरातत्व। इनमें से कौन थे जो उत्खनन तो कराया लेकिन उसकी अहमियत, उसके महत्व को वो समझ नहीं पाए कि क्या उसकी अहमियत रही उन चीज़ों की। उसने अलेक्जेंडर कनिंघम थे, वो सर जॉन मार्शल थे, मार्टिमर व्हीलर थे या जॉर्ज एडल्फ्स, कौन थे जिन्होंने पहली बार उत्खनन कराया लेकिन उसकी खासियत, उसकी अहमियत, उसके महत्व को वो समझ नहीं पाए। इसे होता है ना कि हम लोग कोई काम कर रहे हों और हमको लगता है कि ये कोई फायदा नहीं है, उसकी महत्व को हम लोग नहीं समझ पाए, लेकिन बाद में कोई और आया और उसने उसमें एंट्री किया और उसने उसके महत्व को समझा और कामयाबी की तरफ चला गया। ठीक है, जैसे कि कला को ही एग्जाम्पल ले लीजिए, पहले कला में कोई मारामारी नहीं थी तो उसका महत्व नहीं था, लेकिन जो जाता था वो कामयाब हो जाता था। अब इसमें मारामारी हो गई है, मतलब काफ़ी संख्या में स्टूडेंट कला के क्षेत्र में चले गए हैं। ठीक है, तो इसका सही जवाब है मित्रों ए अलेक्जेंडर कनिंघम। सोलहवें प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या सोलह देखिए क्या कह रहा है। सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता की समकालीन नहीं थी? ध्यान दीजिएगा, किस सभ्यता की समकालीन नहीं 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 थी सिंधु घाटी की सभ्यता? मिस्र की सभ्यता के समकालीन नहीं थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता के समकालीन नहीं थी, चीन की सभ्यता के समकालीन नहीं थी या ग्रीक की सभ्यता के समकालीन नहीं थी। जैसे आपने पढ़ा होगा अजंता के समकालीन ये, या बाघ गुफाएं किसके समकालीन, या फिर बादामी किसके समकालीन। ठीक उसी तरह से सिंधु घाटी सभ्यता जो है किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी कह रहा है, नहीं यहाँ शब्द है हमारा। तो मित्रों वो जो है ग्रीक सभ्यता की समकालीन नहीं थी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। आपके स्क्रीन पे वीडियो में शुरू से अंत तक मित्र हमारे बने रहिएगा। नए पुराने जो भी हमारे सब्सक्राइबर मेल फीमेल साथी हैं। सत्रहवें प्रश्न पे हैं हम लोग और कह रहा है कि सिंधु घाटी के लिए मेसोपोटी मेसोपोटामियाई रिकॉर्ड रिकार्डो में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया। ध्यान से देखिए प्रश्न क्या कह रहा है। सिंधु घाटी सभ्यता के लिए यानी सिंधु घाटी सभ्यता के लिए मेसोपोटामियाई यानी मेसोपोटामिया के जो रिकॉर्ड है, ठीक है, उसमें किस शब्द का इस्तेमाल किया गया है, किसके लिए? सिंधु घाटी के लिए कह रहा है। मेसोपोटामिया के रिकॉर्ड में, ध्यान से एक बार समझ लीजिए, मैं समझा देता हूं। मेसोपोटामिया के रिकॉर्ड में सिंधु घाटी के लिए एक शब्द का यूज किया गया है, एक शब्द का प्रयोग किया गया है। वो शब्द कौन सा है? पिलियून, मेलुहा, मेगन या फैलका। बस थोड़ा सा प्रश्न को घुमा दिया गया है और कुछ नहीं, स्टाइल बस चेंज कर दिया गया है प्रश्न के पूछने का, बाकी सब आपने पढ़ा है ये सब प्रश्न, ठीक है।
तो सत्रहवां प्रश्न और इसका सही जवाब है मेलुहा, यानी सिंधु घाटी सभ्यता को मेसोपोटामिया के रिकॉर्ड में क्या कहा जाता है? मेलुहा। ठीक है, अगला है प्रश्न संख्या 18, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं थे? हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो इसके उत्खनन से संबंध नहीं रखते हैं, मतलब इनमें से किनका योगदान हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के उत्खनन में नहीं रहा है? आर डी बनर्जी का, के एन दीक्षित का, एम एस वत्स का या बी ए स्मिथ का। ठीक है, यानी कौन है जो हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो की खुदाई में, उत्खनन में कोई रोल उन्होंने अदा नहीं किया है, इसलिए कहा गया है कि उनका दूर दूर तक उससे कोई संबंध नहीं है। ठीक है, बने रहिए मित्रों, शेयर जरूर कर दीजिएगा हमारे वीडियो को। शॉर्ट वीडियो भी आपके काफ़ी पड़े हुए हैं, वो भी आप देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाइए, बाकी वीडियो पड़े हैं वो भी देखिए। तो अठारहवें प्रश्न का जो सही जवाब है वो हो जाएगा आपका डी, बी ए स्मिथ। आगे बढ़ते हैं, उन्नीस नंबर प्रश्न, ध्यान से देखिएगा, अच्छा प्रश्न है। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में, ठीक है, कौन सा कथन सही नहीं है? ध्यान से देखिएगा, नहीं है शब्द बार बार कई क्वेश्चन इसमें नहीं वाला उठाया गया है। यानी सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में आपने अच्छे से पढ़ा है तो उसके संदर्भ में उनके हर चीजों को, हर मतलब, मतलब नगर नियोजन से लेके बिजनेस से, व्यापार से लेके उनके रहने सहने, पूजा पाठ, खाने पीने तक का जो भी संदर्भ आपने पढ़ा है उसमें एक ऐसा कोई कथन जो गलत है इसके में। सिंधु घाटी सभ्यता एक उच्च नगरीय सभ्यता थी, ये गलत है। लोगों को लोहे की जानकारी नहीं थी, ये गलत है। यह कहना कठिन है कि लोग किस प्रजाति से संबंधित थे, ये गलत है। या लोगों को कृषि के बारे में जानकारी नहीं थी, ये गलत है। ठीक है, इसमें एक प्रश्न जो गलत है, ठीक है, ये हमारा आपके उन्नीसवें प्रश्न का है। तो मित्रों हमारा जो सही जवाब है इसमें देखिएगा, ध्यान से देखिएगा विकल्प, इसका सही जवाब ये एक होगा तो लोगों को कृषि के बारे में जानकारी नहीं थी, वो व्यापार किया करते थे लेकिन कृषि के बारे में जानकारी यानी कृषि नहीं किया करते थे सिंधु घाटी। लेकिन एक चीज और है इसमें देखिएगा, लोगों को लोहे की जानकारी नहीं थी, लोहे की जानकारी नहीं थी, लोहा था लेकिन जानकारी नहीं थी। कहने का मतलब पशु, कुछ पशु ऐसे थे जो उस समय थे लेकिन उसके बारे में उनको नॉलेज नहीं था। ठीक है, ये जैसे मान लीजिए हम ही लोग अपने दौर में समझ लीजिएगा एग्जाम्पल कि हम लोग अभी 90 के करीब में जाइए, उन्नीस सौ नब्बे उब्बे के करीब में जाइए, नब्बे बानवे, तो उस समय मोबाइल फ़ोन जो है हमारे पास ये वाला हाथ वाला हैंड मोबाइल फ़ोन नहीं था।
जानकारी नहीं था, लेकिन वो चल रहा था बाकी देशों में, हमसे आगे चल रहा था टेक्नोलॉजी में, लेकिन हमें जानकारी नहीं था, ठीक है, लेकिन बाद में हमारे पास आया। इसी तरह से आगे बहुत चीज़ें हमारे पास जानकारी नहीं है, लेकिन वो हमें बाद में जानकारी होगी, ठीक वही चीज़ है यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए, हो सकता है क्लियर हो गए होंगे आप, फिर भी अगर कोई डाउट हो तो कमेंट्स करिएगा। आगे बढ़ते हैं, बीस नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? नहीं है एक हड़प्पा स्थल। चन्हुदड़ो, कोटाडीजी, सो सोहगोरा या देशलपुर। इन इन नामों में से कोई ऐसा स्थान जो हड़प्पा का नहीं है? तो मित्रों वो जगह है सोहगौरा। सोहगौरा का ऐसा कोई नाम हड़प्पा में आज तक स्थलों में नहीं आया है, ठीक है। इक्कीसवें प्रश्न पे चलिए, प्रश्न संख्या इक्कीस देखिए, हड़प्पा सभ्यता विस्तृत विस्तृत थी, यानी हड़प्पा सभ्यता जो थी वो फैली हुई थी, विस्तृत हुई थी, फैली हुई थी। कहाँ? पंजाब, दिल्ली और जम्मू कश्मीर तक, राजस्थान, बिहार, बंगाल और उड़ीसा तक, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उड़ीसा और बंगाल तक, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, इसके अलावा सिंध, ठीक है, और बलूचिस्तान, जो ऑप्शन में आपको नहीं दिख रहा है लेकिन दो और हम मैं बता दे रहा हूं। तो ये बताइए कि विस्तृत यानी फैला, फैलाव, इसका विस्तृत का मतलब इसका फैलाव, इस सभ्यता का फैलाव कहाँ तक था, कौन कौन से दायरे तक, ठीक है। तो मित्रों वो था पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंधु और बलूचिस्तान, ठीक है, यानी डी राइट आंसर इसका हो जाएगा। दो और ऑप्शन जो मैंने बोला है जिसमें नहीं लिखा हुआ है वो भी, ताकि कहीं अगर आए तो कंफ्यूजन ना हो आपको। बाईसवां प्रश्न कह रहा है सोतुर गई, यानी जिसका मतलब होता है सिंधु घाटी सभ्यता किस देश में है? सिंधु घाटी की जो सभ्यता इस समय आप पढ़ रहे हैं वो कौन से देश में मौजूद है? भारत में, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में या तिब्बत में? एक चीज और ध्यान दीजिएगा, ये वाला, ये पॉइंट सोतुर गई, ठीक है, इसका मतलब होता है सिंधु घाटी सभ्यता, जो कोष्ठ में मैंने लिखा हुआ है। तो इसलिए कभी इस तरह का नाम अगर कहीं आए कि सिंधु घाटी को इसमें से एक और नाम से जाने जाते, इसका मतलब होता है सिंधु घाटी, तो वो ध्यान दीजिएगा, ठीक है। फिलहाल हम इस प्रश्न के उत्तर को देखते हैं, तो इसका सही जवाब है मित्रों अफगानिस्तान। सिंधु घाटी सभ्यता किस देश में है? इस समय अफगानिस्तान में है। आइए अगला प्रश्न है आपका बाईस के बाद तेईस नंबर, कह रहा है मोहनजोदाड़ो निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है सिंधु का एक नगर स्थल मोहनजोदाड़ो? भारत के गुजरात राज्य में, भारत के पंजाब राज्य में, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में या अफगानिस्तान में? ठीक है, इसके पहले आपने पढ़ा सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो अफगानिस्तान देश में है, सभ्यता पूरी बात कर रहा है, लेकिन उसका एक नगर स्थल है मोहनजोदाड़ो। कई नगरों की संज्ञा दी गई है उसमें, जिसमें से एक मोहनजोदाड़ो भी है। मोहनजोदाड़ो कहाँ स्थित है ये पूछ रहा है। तो मित्रों मोहनजोदाड़ो जो है वो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या 24, सिंधु घाटी सभ्यता के विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल में घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं? ध्यान दीजिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता की जो विकसित अवस्था में, यानी सिंधु घाटी सभ्यता का जो विकसित अवस्था में, एकदम विकसित अवस्था में, इनमें से कौन सा जगह है वो विकसित अवस्था जिनके घरों में कुओं का अवशेष मिला है? प्रश्न खाली लंबा खींचा गया है, भाव बस आपको पकड़ना है पॉइंट में। जैसे मैं मार्क करता जाता हूँ, देखते हैं आप लोग कि मैं जब पढ़ाता हूँ तो ऊपर मार्क करता रहता हूँ प्रश्नों में। तो सिंधु घाटी सभ्यता विकसित अवस्था में जब थी तो उस समय जो नगर थे उन नगरों में से कौन से नगरों के घरों में कुएं के अवशेष मिले, ये पूछ रहा है। हड़प्पा, कालीबंगा, लोथल या मोहनजोदाड़ो। ठीक है, चौबीसवां प्रश्न है। उम्मीद करता हूं कि आप कमेंट्स, लाइक और शेयर के साथ अपने प्रश्नों को कर रहे होंगे। टॉप तीस प्रश्न है और तीस में देखना है शुरू से अंत तक बने रहते हुए कितना बेस्ट आप लोग करते हैं। आज कितनी चीजों को याद रखे हैं या भूल गए हैं इन प्रश्नों में, इस टॉपिक में। तो इसका सही जवाब है मित्रों मोहनजोदाड़ो। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन का कह रहा है पच्चीस नंबर, मोहनजोदाड़ो का सबसे बड़ा भवन कौन सा है इसमें से? हड़प्पा सभ्यता का स्थल मोहनजोदाड़ो और उसका सबसे बड़ा भवन विशाल स्नानागार था, विशाल स्नानागार है या अन्नागार है, स्तंभ हाल है या दो मंजिला भवन है। यानी मोहनजोदाड़ो में के स्थल में बहुत सारी चीजें मिली, लेकिन उसमें से सबसे बड़ा भवन का दर्जा, अब यहाँ भवन से का आशय मतलब घर से नहीं है कि खूब बड़ा घर रहा होगा तो उसको भवन कहेंगे, वहाँ भवन से आशय कि उसमें जो एरिया, दायरा जो जो भी मिला उसमें भवन सबसे बड़ा किसको माना गया इसमें से? तो मित्रों सबसे बड़ा जो था वहाँ का विशाल विशाल अन्नागार था वहाँ का, ठीक है, अन्न भंडार जिसको कहते हैं अन्नागार। अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर, सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान सिंधु नदी के किनारे पर स्थित था?
सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान सिंधु नदी के किनारे स्थित था? स्थित था, याद रखिएगा। लोथल, मोहनजोदाड़ो, कालीबंगा या हड़प्पा। एक बार फिर से ध्यान से देख लीजिएगा, कौन सा सिंधु नदी के किनारे स्थित था, ठीक है, इनमें से। छब्बीसवां प्रश्न हमारा यही कह रहा है। और मित्रों वो था मोहनजोदाड़ो। कौन स्थित था? मोहनजोदाड़ो स्थित था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सत्ताईस नंबर प्रश्न देखिए। हड़प्पा स्थल कोटा डीजी, हड़प्पा का जो स्थल है कोटा डीजी, ठीक है, निम्नलिखित में से किस प्रमुख स्थल के, यानी किस प्रमुख स्थल के समीप है या कह लीजिए नजदीक है, ठीक है। हड़प्पा का जो स्थल है कोटा डीजी, वो कौन से स्थान के समीप है, एकदम पास है, हड़प्पा के ही पास है या मोहनजोदाड़ो के, लोथल के या कालीबंगा के, किसके पास है ये कोट डीजी, ठीक है। तो मित्रों वो मोहनजोदाड़ो के नजदीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न 28 नंबर, कालीबंगा का अर्थ है, हड़प्पा का एक स्थल कालीबंगा, जिसका अर्थ, जिसका मीनिंग, जिसका मायने क्या होता है? काले रंग की झोपड़ियां, काले रंग की चूड़ियां, काली गाय या वहां का काला साम्राज्य, ठीक है। कालीबंगा का अर्थ क्या होता है? तो मित्रों कालीबंगा का जो अर्थ होता है वो होता है काले रंग की चूड़ियां। आगे बढ़ते हैं, उनतीसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पे कह रहा है, सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? यानी सिंधु घाटी सभ्यता का एक स्थल जो कालीबंगा है वो किस लिए जाना जाता है, उसकी प्रसिद्धि किस लिए है उस स्थल की? मिट्टी के पात्र के लिए, कपास की खेती के लिए प्रसिद्ध था, या वहां पे बंदरगाह है इसलिए प्रसिद्ध था, या चट्टान कटौती की वास्तुकला के लिए। मतलब सिंधु सभ्यता के जो नगर है उस नगर में जो कालीबंगा है वो किस लिए काफी महत्व रहा उसका, किस लिए वो पहचाना जाता है वो नगर? तो मित्रों वो नगर पहचाना जाता है मिट्टी के पात्र के लिए, वहां मिट्टी के पात्र की चीजें मिली थी ज्यादा। वीडियो का आखिरी प्रश्न तीस नंबर, हड़प्पा संस्कृत के संदर्भ में शैलीकृत स्थापत्य का प्रमाण कहाँ मिला है?
हड़प्पा संस्कृति, जैसे आपने ऊपर पढ़ा हड़प्पा मोहनजोदाड़ो सिंधु सभ्यता के संदर्भ में, वो इसी तरह से हड़प्पा संस्कृति के संबंध में शैलीकृत स्थापत्य का प्रमाण, क्या कह रहा है? शैलीकृत स्थापत्य का प्रमाण कहाँ से मिला? कालीबंगा से, धौलावीरा से, कोटडीजी या आमरी? तो ये आपका आखिरी प्रश्न है, फाइनल प्रश्न है, फाइनल करिए और बताइए तीस में अट्ठाईस उनतीस तक या तीस आपने किया या नहीं, जरूर कमेंट्स करिएगा, क्योंकि सभी पुराने रिपीटेड प्रश्न आए हैं अचानक से आपके पास, और कितना आपने इसको याद रखा है ये देखना है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब मित्रों बी धौलावीरा। क्या हो जाएगा इसका आंसर? धौलावीरा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की हमारी जो टॉपिक थी टॉप तीस सिंधु सभ्यता पे बेहद पसंद आई होगी। बने रहिएगा, और भी अच्छे प्रश्न इसके अगले भाग में लाऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, गुड नाइट, शुभ रात्रि।